नमस्कार दो मैं आपका computer teacher कमलेश आपका स्वागत करता हूं MS Word के format menu का हमारा part 1 हो चुका था format menu हमारा लगबग complete होने वाला है थोड़ा सा जो हिस्सा बचा है वो मैं आपको बता रहता हूं हमने columns, breaks, line numbers, line numbers यहने की प्रवाइन आपको समझ में आया जोगी नहीं आया हो तो आप जिब newspaper पढ़ते हैं सुबह आप कॉलम देखते होंगे उसमें दो कॉलम में तीन कॉलम में खबरे आती होगी एक कॉलम जब पूरा हो जाता तो दूसरे कॉलम में start होती है वैसे ही हम कॉलम बने सकते हैं ब्रेक तो पेज ब्रेक करने के लिए होता है लाइन नंबर्स यदि आपको लाइनों में नंबर डालना है जैसे मैंने यहां पे लाइन नंबर डालके आपको बताया था यदि आप कंटीनियूस करेंगे तो पहले पेज से एक से शुरू होके और लास्ट तक कंटीनियूस जा इसके बाद जब आप देखेंगे तो कंटिनियूस नहीं करते यदि रीस्टार्ट इच पेज वाला ऑप्शन यदि आप लेते हैं तो रीस्टार्ट इच पेज में हर पेज में पहले से शुरू होगा कि रिश्टार्ट इच पेज भी आपने देख लिया जैसे ही दो चार ऑप्शन और है इसमें इसके बाद हाइप नेशन जदी लाइन के अंतिं कोने में जदी कोई ऐसा अशर्दा आता है वर्डा आता है जो बहुत ज्यादा लंबा है तो भीच में एक सही हो जग चिन हम लग साइन लगा है ऊर्ड यह के बाद हम आजते हो पेस या पेज बेगराउं है यहाने आफज में कि यहादा ने सलस्ता का नाम डाल सकते हैं यह छपा हुआ मिलता आपको जैसा कि इस पेज में आप देख रहे हैं हलका हलका सा हाइलाइट हो रहा है नीचे पीछे पेज के पीछे की साइड बेक्ड्राउन तो ऐसा आप अपने हिसाप से लगा सकते जैसे ही वाटर मार्क पे क्लिक करेंगे यहां पर तीन चार डिजाइन है यह मैंने अभी सिलेक्ट कर रखी है यह आप चाहते कि हम हमारे हिसाप से नाम एजिट करें हमारा नाम या हमारे इंस्ट्रिट्टीट का नाम संस्ता का नाम तो कस्टम वाटर मार्क पे जाएंगे यहां पर तीन ओक्शन है नो वाटर मार् तो यहां पे हम picture watermark भी लगा सकते हैं और text watermark भी लगा सकते हैं हम text देख लेते हैं text की font कौन सी रहेगी यह हम यहां से choose कर सकते हैं उसके बाद language Choose कर सकते है font चूस कर सकते है और यहां से फोंट साइस फोंट की स्टाइल आप चेंज कर सकते हैं साइज आप अपने हिसाब से ले सकते हैं आटो कर सकते हैं या अपने हिसाब से एक पार साइज लेकर देखेंगे तब पता चलेगा इस फोंट का कलर क्या रखना है कलर भी चेंज कर सकते हैं और आप यहां कि बेग्राउंड आ चुका है अब जैसे आपने साइज लिया था तो जितना साइज आपने लिया उस हिसाब से यह एक में विजन इस्टुट्र आपको कम्पीटर साइज बहुत ज्यादा बाहर निकल रहा है कस्टम वाटरमाग पे जाके मैं फिर से इसे कम कर देता हूं साइ कम्पीटर साइज की जागे मैं सीएस लिख जाता हूं अब यहां पर पूरा दिखाई दे रहा है लेकिन यह हलका दिखाई दे रहा है यदि आप इसको डार्क करना चाहते हैं तो यहां पर जो सेमी ट्रांसपरेंट एक आप्शन है इस पर टिक है यह टिक आप हटा दीजे क्लिक करके और ओके कर दीजें तो हम आपको थोड़ा सा डार्क दिखाई देगा आप चाहें तो इससे थोड़ा सा फॉंट साइज बदल के और अच्छा लिख सकते हैं इसकी जगे आप पिक्चर वाटन मार्क भी लगा सकते हैं कोई पिक्चर सेलेक्ट करें और पिक्चर स अच्छाउट क्लिक कर दूए तो एंपिका ने बेग्राउंड में दिखा ही दे रहा है और टॉप कर दूए इस तरह से आप अटरमार्क लगा सकते हैं ठीक है समझ में आ गया हो तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें वीडियो को इसके बादे पेज कर पेज के कर इसे आप यूदि आप चेंग करना चाहें तो आप पीज के कलर को चेंग कर सकते हैं यहां से पहले बातर मार्क हम दे लिए खेंगा जैसे आप पेज का कलर चेंग करेंगे वाटर मक बिल्किल क्लियर दिखेगा तो यह पेज का कलर ज़बी नहीं कि आपके प्रिंट में तो आप पेज कालर यहां से चेंज कर सकते हैं वाटर मार्क का क्वेश्चन बहुत ज्यादा आता है जो लोग एक्जाम जेने वाले हैं उनके लिए उसके बाद आता है पेज बॉर्डर तो बॉर्डर एंड शेडिंग यह बहुत ही महतफूर्ण टॉपिक है आएंपी टॉप एम-स-W객 का आप यदि पेज के उपर लगाना चाहते है तो भी पेच बॉर्डर और अप्शन में जाना पड़ेगा यदि आप केवल कुछ लाइनों में या एक पेरेग्राफ में बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो भी आपको पेईज बॉर्डर के अंदर जाना पड़े य या फिर आप शेडिंग याने की जो अक्षर होते हैं आपका टेक्स्ट होता है उसको डार करना चाहते हैं जैसे मैंने पेज बोडर में यदि आप डिजाइन लेते हैं जो आपको अच्छा लगे वॉक्स वाले डिजाइन सबसे यादा पसंद की जाती है कोई भी डिजाइन ले लेंगा और कलर आप आपके हिसाब से सेट कर सकते हैं इसके अलावा थिकनेस आप मोटा ही बढ़ा सकते हैं यदि उ आप पेरेग्राफ तो इस तरह से आप पेज बोडर लगा सकते हैं पेज बोडर में और भी ऑप्शन है यहां पे आर्ट नाम से एक ऑप्शन दे रखा है आर्ट वाली आप कोई भी एक अलग से जो डिजाइन दी हुई है फ्रूट वाली ट्रीज वाली यह अलग तरह की ब पहले सेलेक्ट करें झालें परेग्राफ सेलेक्ट करने के बात जैसे मैंने परेग्राफ सिलेक्ट कर लिया उरक पर जाके बॉर्टर पे कुदि करेंगे आप यह वाली टैप लिया और यहां पर मैंने डिजाइन लेगी है ग neighbor यह आपको प्रियों करें कि आपकी पेज़ बोडर बोडर होगी तो ने कि वेज और पहर गाया डाना सीख गयाँ हूंगे गाया है तो क्षेडिंग शेडिंग क्या ओता है आपको दिखा देता हुए इस paragraph को मैंने select किया, page border पे गया मैं, shading, shading के अंधर fill, कौन सा color आपको shading में लगाना है, आप ok कर दे, यहाँ पे shading हो गई आपको, वहाँ पे और भी option है, ज़्यादि आप उसको कम ज्यादा करना चाहते है color के effect को, 20%, 30%, 50%, अलग-अलग design है दी हुई है, और इनके बीच में यदि आप दो color लगाना चाहते हैं, देखिए, यहाँ पे नमूना दिया हुआ है, ठीक है, तो यह ऐसी आप shading लगा सकते हैं, इंडेंट, आखरी जो corner बचा है हमारा वो paragraph, इंडेंट और spacing, spacing जो है यह लाइनों के बीच की spacing है, जो paragraph आपका selected है, उसमें before या after, paragraph के पहले और paragraph के बार में कितनी margin होना ज़रूरी है, वो आप यहाँ से रिधाइट कर सकते हैं, paragraph के पहले कितना gap होना चाहिए, paragraph के बाद कितना gap होना चाहिए, यह यहाँ से देख सकते हैं, इंडेंट, आपका जो test शुरू हुआ, वो कहां से शुरू होगा, वो आप